हेलो फ्रेंट्स मैं स्वरोज आज आज आपके सामने क्रिस्पी नमक पाड़े की रेसिपी लेकर आई हूँ आपने वीडियो को इस्टार्ट करती हूँ इस कप से मैंने 2 1.5 कप मैदा ली हूँ मैं यह देख सकते हैं और इसके बाद मैं थोरा सा इसमें जीरा इतक Wonderful अज माइं विदा मैं चुट देखी कितना हें 1 पोर्थ चीनी है चीनी यह यह बेकिंग सोडा है इत चुटकी भर और थोड़ी सी कली मिड़े है تेस्ट आना चाहिए काली मिर्च है अब अपने टेस्ट के कोड़ी नमक लीजिएगा अब इस स्पून से मैं एंटू अब इसको मैं अच्छे से मिक्स करूंगी इस टाइप से मिक्स कीजिएगे इस टाइस से तभी अच्छे से मिक्स होगा अब इसे पानी कुरत्र पानी देकर सक्त डू लगाएं सक्त डू लगाने के बाद इसे धक कर पांच मिनिट के लिए छोड़ दीजिएगा देखिए इस तरह से आटा में डू में मैं ओयल लगा करके दस मिनट तक खोड़ दी थी देखिए किता सौब तयार हो गया है काफी सक ठाटा लगाई थी मैं चलिए अब इसे की छोटी छोटी लोईयां बना ले इस टाइप से अब इसमें आसे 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 ओयल लगाले अब इसमें आसे आसे ओयल लगाले इस टाइप से ओयल लगाले और हलका सा मैदा लेकर की इस तरह से इसकी डस्टिंग कर ले और इसे फोल्ड कर दे इस तरह से ट्रेंगल जिप में फोल्ड करना आए फिर अगें रिफाइन लगा ले फिर इस से अब अब आप इसे इस तरह से ट्रेंगल सेट में बेलने इस तरह से मैं बेल चुकी हूँ अब मैं इसे मेरा वयल गर्म हो चुगा अब इसे मैं गर्म वयल में तलती हूँ देखिए इस तरह से बनकर रेडी हो गया है देखिए कितना क्रिस्पी है थैंक यू फर वाचिंग प्लिल लाइक एंड शेयर मैं वीडियो दू कंसिडर सब्सक्राइब इस नोटिफिकेशन आप मैं यू वीडियो एंड कमेंट डाउन प्लिकेशन आप मैं इस्ट्राइग